हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, ब्रेड का हलवा। आज हम ब्रेड का हलवा बनाएँगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बिल्कुल खोए जैसा टेस्ट आता है इसमें। तो दोस्तों, वीडियो को पूरी देखना, पसंद आए तो लाइक करना और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन ज़रूर दबाना। ऐसी ही इंटरेस्टिंग और टेस्टी वीडियो के साथ मैं आती रहूँगी और आपको देखने को मिलती रहेंगी, अच्छी अच्छी चीज़ें खाने को मिलती रहेंगी। देखिए, हमने कढ़ाई ले लिया, गैस पे रख लिया, गैस ऑन करके और कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म किया और उसमें ब्रेड तोड़ के डाल लिए हैं। आप इसको चाहे तो अलग से भी तोड़ के डाल सकते हैं, मैंने कढ़ाई में ही तोड़ दिए हैं। और ये देखो, घी डाल दिया इसमें मैंने, जमा हुआ घी है ये, दो चम्मच डाल दिया है। इसको अच्छे से भूनेंगे धीमी आंच पे, मीडियम आंच पे भूनेंगे और धीरे धीरे भून के थोड़ा रेड हो जाएगा ब्रेड। तो बहुत टेस्टी लगता है इसका हलवा, एक बार ज़रूर बनाना मेरे कहने से। और थोड़ा थोड़ा घी डालते जाएंगे और उसको भूनते जाएंगे। ये देखना, और घी डाला मैंने एक चम्मच भर के। जमा हुआ है तो ये ज़्यादा ही आता है चम्मच में, अगर गर्म घी होता है तो कम आता है, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा ही लगता है क्योंकि ब्रेड घी को पीते हैं तो तभी टेस्ट भी आता है इसमें। देखिए, भून लेंगे धीरे धीरे इसको धीमी धीमी आंच पे। ये तीन से चार मिनट लगे थे मेरे को भूनने में इसको। और घी तो मैंने आइडिया से नहीं, आइडिया से ही डाला, नाप के नहीं डाला कि कितना घी लगेगा कितना नहीं। ये मैंने दस ब्रेड लिए थे, पच्चीस रुपये वाला पैकेट मंगवाया था मैंने, उसमें से दस ब्रेड लिए थे। देखिए, इसमें और घी डलेगा थोड़ा, घी डाल के दूध, इसमें दूध से ही बनता है ये, दूध और घी, तो ये बहुत टेस्टी लगता है। और मैंने थोड़ा कम घी डाला है, ज़्यादा घी नहीं खा रहे थे तो इसलिए। आप इसमें और भी घी डाल सकते थे। और दूध जैसे हलवा बनाते हैं उसी तरह से बनता है वैसे तो ये। घी में इसको भूनेंगे धीमी आंच पे और फिर दूध डाल लेंगे जैसे हम दूसरे हलवे में डालते हैं घी दूध। और कई लोग पानी भी डालते हैं, तो पानी की जगह दूध डाला इसमें हमने। और मैंने ये तीन चमचे भर के ना चीनी की डाली है इसमें। आप चीनी अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। ज़्यादा मीठा खाते हैं तो ज़्यादा डालें, कम मीठा खाते हैं तो कम डालें। हम थोड़ा ज़्यादा मीठा खाते हैं हमारे घर में, तो इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा चीनी डाली है।
इसको अच्छे से घुमा घुमा के और चला चला के इसके मैश कर लेंगे, बिल्कुल मिक्स हो जाएगा ये। और जैसे हलवा बनाते हैं वैसे ही ये जब कढ़ाई को छोड़ने लग जाएगा तभी ये हलवा तैयार होगा। इसको चलाते रहेंगे ताकि नीचे लगे ना। आप इसको गरम गरम खाओ, सर्दी में बहुत टेस्टी लगता है। और अगर आप इसको ठंडा करके खाएँगे तो बिल्कुल खोए का टेस्ट आएगा, बहुत टेस्टी लगता है। और मेरे बच्चे तो बहुत पसंद करते हैं और जो भी मेहमान आते हैं, कई बार रिश्तेदारों को और अड़ोसी पड़ोसियों को भी खिलाई तो बहुत अच्छा लगा उन सबको। देखिए, ये कढ़ाई छोड़ने लग जाता है। वैसे पैन होते हैं जो नॉन स्टिक वो तो बिल्कुल ही छोड़ देता है। ये एल्यूमिनियम की कढ़ाई है, देखिए फिर भी इसने छोड़ दी है ये। जैसे हलवा बनाते हैं वैसे ही जब हलवे की पहचान यही होती है कि वो कढ़ाई छोड़ने लग जाता है जब बन के तैयार हो जाता है तो। हम बेसन का हलवा बनाए या आटे का बनाए या सूजी का बनाए, देखो कढ़ाई छोड़ दी इसने, एकदम बन के तैयार हो गया है। अब इसको डाल के दिखाती हूँ मैं कटोरी में। और आप एक बार बनाओगे तो बार बार बनाओगे, सारे हलवे भूल जाओगे। इसलिए वीडियो को देखते रहो। बाय दोस्तों।